Good morning friends, मित्रो आपडे छेले unit number 5 ना questions नी चर्चा करेली हती अत्यार सुधी माँ आपडे textbook ना 5 unit करेली दाचे फरी थी आपडे एक वखत grammar ना point उपर आविये चीए तमने या दशे के आपडे अलग-अलग tenses जे समझ्या चीए एनी अंदर एक शब्द अवार नवार आपडे वापरता था सहाई कारक क्रियापद मारे आजे आ सहाई कारक क्रियापद उपर फोकस करवू छे मित्रो वरस नी शर्वाद मां आपडे जे वीडियोज मोगलेला हता एमां केटलाक अगत्यना शब्दो एवू टाइटल आपी अने मे तमने केटलाक शब्दों नी समझ्यूती आपी हती जे मानो एक शब्द हतो क्रियापद क्रियापद केने केवाई आपणे सेच याद करी लेए वाक्यनो जे शब्द क्रियादर्शावे तेने क्रियापद केवाई एवू आपणे कैक शिखेला शिये आजे आपणे वाद करवी चे आजे क्रियापद होई एना प्रकार केटला होई अने ए प्रकार माधी सहाईकार क्रियापद शूंचे एनी वाद करवी चे सहाईकार क्रियापद ना पन प्रकार केवा आने केटला होई चे एनी वाद करवी चे तमारी स्क्रीन पर तमने कईक अवू लखेलू देखाई छे Modal Auxiliary Verbs Part 1 कदाच तमने आ हेडिंग समझाशे नहीं अत्यारे पड़ आपने जोईए के शूँ छे तमारी स्क्रीन उपर बराबर जो अंग्रेजी भासामा क्रियापद ना एटले के वर्ब्स ना बे प्रकार छे तमें जानोंचे क्रियापद ने अंग्रेजी भासामा वर्ब के वामा आवे छे हवे आ वर्ब बे प्रकार ना होई छे एक मुख्य क्रियापद जेने अंगरीजी मां आपने main verb कई शक्ये बीजु सहाई कारक क्रियापद जेने इंगलीज मां auxiliary verb अथवा तो एने helping वर्ब पन तमें कई शको छो हवे आ एक पची एक सेज डिटेल मां समझे मुख्य क्रियापद कोने के वाई let us see on the screen मुख्य क्रियापद वाक्य नो जे शब्द क्रिया के स्थिती दर्शावे तेने मुख्य क्रियापद कहे छे कोई पन वाक्य होई एनी अंदर कोई शब्द एवो होई किछी क्रिया दर्शावे दाखला तरी के हूँ भणावू छू तो बणावानी क्रिया थाए छे एटले एश शब्द बणावू एक क्रियापद छे तमे क्रिकेट रमो छो एम हूँ कऊ तो एनी अंदर रमो छो शब्द एक क्रिया बतावे छे मतलब एवाक्य माँ क्रिया पद छे रमो वू तो आरी ते क्रिया दर्शाव तो कोई शब्द होई तो ए मुख्य क्रिया पद छे जो ये एक्जाम्पल्स पन केका पेला छे एजी तमने खबर छे फोर एक्जाम्पल कम, गो, रन, प्ले, टॉक, थिंक, एटसेक्टरा वगेरे वगेरे मतलब के कम एटले आववानी क्रिया तमने खबर छे गो एटले जवानी क्रिया रन, दोडवू, प्ले, रमवू, टॉक, वातो करवी आव बदीच क्रिया वो जशे तमने खबर छे ठिंक, विचारवू, तो विचारवू एपण एक प्रकार नी क्रिया चे तो आव बदाज शब्दो एवा छे के जे कईक ने कईक क्रिया नू सुचन करे छे अणि एटले आवा तमाम शब्दो एव मुख्य क्रिया पद छे गुद्राती भाषा मा खावू, पीवू, उठवू, बेसू, दोडवू, चालवू, नाचवू आव बदीच क्रियाओ दर्शावता शब्दो चे एटला माटे क्रिया पद छे इन दर सेम वे इंगलिश मा आव बदा मुख्य क्रिया पद मतलब के में वर्प्स चे तो पची सहाईकार क्रिया पद कोने के वाई आपड़े अवार नवार आ शब्दो नो उप्यो करिये चीए तो ये शूँचे लेट अस सी सहाईकार क्रिया पद काउश मा लखेलू चे अउक्जिलरी वर्ब शूँचे जो वाक्यनो जे शब्द क्रिया नो समय मतलब के काड समय एटले काड वाक्यनो जे शब्द क्रिया नो समय के भाव व्यक्त करवा सहाई करे तेने सहाई कारक क्रिया पद कहे चे मतलब वाक्यनी अंदर कोईक शब्द एवो चे के जे तमने काड नक्की करवा मा मदद करे जे तमने वाक्यनो भाव केवो चे वाक्य मां थी अर्थ के वो प्रगट थाई छे, वाक्य नो भाव विनंती नो छे, उदगार नो छे, प्रस्न नो छे, भूद कार्ड नो छे, भविश्य कार्ड नो छे, अवु नक्की करवा मां तमने जे सहाई करे, एवा क्रियापद ने सहाई कारक क्रियापद कहवाई अंग्रेजी वासामा तेने auxiliary verb के helping verb कहे छे मतलब the verb which helps क्रियापद के जे मदद करे छे ए सहाईकारक क्रियापद छे हवे आ सहाईकारक क्रियापद जे छे एना पण आगडू पर पेटा प्रकार छे मित्रो याद राग जो मेईन वर्म जे छे मुख्य क्रियापद एना कोई पेटा प्रकार आपड़े आईयां अत्यारे शिखवाना नधी हवे सहाईकारक क्रियापद ना जे प्रकार छे लेटसी हाँ प्रकार जोता पेला छेल्लू एक वाक्य प्रमाजीलो विधान वाक्य माँ तेने करता पछी मुख्या माँ आवे छे तमने आपड़े जे काड शिख्या छे एनी रचना बराबर या दशे के तमाम काड नी अंदर सहाईकारक क्रियापद ने आपड़े करता नी पाछड मुख्ये छे जो विधान वाक्य होई तो आगण जो ये ओक्जेलियरी वर्ब्स ना बे प्रकार होई छे पेलो प्रकार सिम्पल अथवातो प्राइमरी ओक्जिलरी वर्ब मतलब के साधा सहाईकारक क्रियापदो अथवातो प्राथमिक सहाईकारक क्रियापदो अने बीजो प्रकार छे मोडाल ओक्जिलरी वर्ब modal auxiliary verb ए नो बिजो प्रकार छे पन एनी चर्चा करता पेला simple auxiliary verb जे छे एनी वाद करिये आपड़े तमे simple auxiliary verb विशे जानों जो छो मत्रहूं तमने याद पाऊँ छो जो तमारी स्क्रीन पर simple auxiliary verb जे छे ए मात्र त्राण छे मित्रो वाक्य बराबर वाच जो simple auxiliary verb मात्र त्राण छे एवू लकेलू छे त्राण प्रकार ना छे एवू नई मतलब simple auxiliary verb त्राण प्रकार ना होई एवू नती पन अंग्रेजी भासा मां त्रोणज क्रिया पदेवा छे के जे simple auxiliary verb तरीके वपराई छे त्रोणज सहाई कारक क्रिया पदेवा छे क्या नंबर वन B तमेलोको जेने to be तरीके ओडखो छो ए बी ए एक simple auxiliary verb छे B अने काउसमा में लखेलू छे aim, is, are, was, were तमेलो शिखेला छो आठमा दोरणमा, सातमा दोरणमा के to be ना वर्दमान कारना रूप छे aim, is, are अने भुद कारना रूप छे was, अने, were ए समये तमने बराबर ख्यालनों तो आउतों के आ शूँ छे पण मित्रो याद राज्यो a, am होई, is होई, के r होई, a, 6, b, wet was होई, के वर होई, a, पं, 6,0, be, j a, b, nा अलग, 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 श्वरूप होँ छे बी ज्यारे सहाई कारक क्रियापद तरीके वर्तमान काड मा वपराई त्यारे एम ईज के आर लखाई आ बी ज्यारे सहाई कारक क्रियापद तरीके भुत काड मा वपराई त्यारे वोज अत्वातो वर वापरवानू छे हवे वर्तमान काण माँ पण एम क्यारे वापरवू, इस क्यारे वापरवू, आर क्यारे वापरवू तमे जहानों छो ए जरीते वोज अने वर क्यारे वापरवा ए पण तमे शिखी चुक्या छो तो आ पेललू सिम्पल अक्जिलरी वर्ब छे बीजू जिम्प लोक्जिलरी वर्ब चे हेव जेनो उप्योग पन तमने खबर रज चे हेव अने हेज ए वर्तमान काड मा वापर ये चिये अने हेड चे ए भुदकाड मा वपराई चे जेम बी तमारे भुदकाड मा वापरव होई तो वोसके वर मुखवू पड़े एवीज रिते हेव ने जयारे भुदकाड मा वापरवू होई तो तमारे हेड मुखवू पड़े आपन तमे जानों चो अने छेल्लू सिंपल अक्जिलरी वर्ब जेचे डू ए पण आपणे शिखीज गया चीए डू, डज अने डीड एना त्रण अलग अलग स्वरूपो चे डू अने डज आपणे जानिये चीए के वर्तमान काड मा वपराई चे तमने एक खबर पण चे के डू अने डज नो उपियोग आपणे नकार वाक्य बनावा माटे के प्रस्नार्थ वाक्य बनावा माटे करिये चीए जे आपणे शिखी गया चीए एज रिते डीड भुदकार मा वपराई चे तो मित्रो आथ त्रों सिंपल अक्जिलरी वर्प्स चे जेना विशेत में अल्रेडी शिखी गया चो हवे आपणे वाद करवी चे सहाई कारक क्रियापद नो जे बीजू प्रकार चे मोडाल अक्जिलरी वर्प्स हवे modal auxiliary verbs जे छे ए नीचे मुझम छे एवु लखी अने एक लिस्ट आपेलू छे शेल, विल, केन, कूड, मे, माइट, शूड, मस्ट, वूड, एटसेटरा वगेरे वगेरे हवे आ बधाज modal auxiliary verb तरीके गणाई छे तमने इम थाई के simple auxiliary verb अने modal auxiliary verb माँ फेर शूँ simple auxiliary verb छे ए काड के समय निश्चित करवामा सहाई करे छे ज्यारे modal auxiliary verb छे ए मुख्यत्वे mood नक्की करवामा भाव के अर्थ नक्की करवामा सहाई कारक करे छे हवे आ modal auxiliary verb छे एने आपणे एक पची एक समझवा छे आमाना केटला तमे प्राइमरी लेवले समझी गया छो पण आपड़े एने फरीती जोईशूं अने नवा जे शिखवाना छे ए पण शिखिशूं सवथी पेला जे लिस्ट मा तमने देखाई छे शेल अने पची विल तमने तमारी स्क्रीन उपर नीचे हेडिंग के नेवू पण देखाई छे एनों मतलबीम के तमे समझी गया अचो के सर वात करवा नाचे कें नी तो पढ़े शेल अने विल नूँ शूं मित्रों तमें शेल ने विल सहाईकारक क्रियापद विशे जानोज चो कारण के आपड़े एने भविश्य कार ना वाक्यों ज्यारे शिख्या त्यारे शेल ने विल विशे समझिया चीए साधा भविश्यकारणा वाक्यों आपड़े बनाविये छे त्यारे एमा सहाई कारक क्रियापत तरीके शेल ने विल नो उप्योग करिये छिए मित्रो क्यारेक कोईक विद्यार्थियो अत्वातो कोईक जग्याए तमने अवु केवा मा आवे के शेल ने विल छे एने पन तुबी ना रूपनी साथेज लई लेवा मा आवे मतलब एमीजार छे ए तुबी ज्यारे वर्तमानकार मां होई त्यारे मुकाई तुबी ज्यारे भुदकार मां होई त्यारे वोज अने वर मुकाई अने ज्यारे भविश्य होई त्यारे शेल अने विल मुकाई एवू जो तमें जानता हो तो एक स्पस्टता मारे करवानी छे के शेल अने विल ए तुबी ना रूप न थी शेल अने विल ए सिंपल अक्जिलरी वर्ब न थी ए मोडाल अक्जिलरी वर्ब छे एनो उप्योग भले तमें जे शिखेला छो एज करवानों छे भविस्य दर्शावा माटे एटले एनी जर्चा आपड़े अलग थी अईया करता नथी आपड़े शरू करवू छे केन modal auxiliary verb केन आ केन विशेपन तमें शिखेला आज छो छता जो ये केन ए auxiliary verb शो छे कैक अउल देखाई छे तमने केन विशेपन निचे मुझब छे पेलो विशेपन शक्ती इन्टु ब्रेकेट एबिलिटी दर्शाववा माटे वाक्यनी अंदर में तमने हमनाज कई वे प्रमाने ज्यारे केवो अर्थ प्रगट करवो छे केवो भाव प्रगट करवो छे एना माटे तमारे modal auxiliary verb वापरवा नाचे हवे के न ए ज्यारे वापरवामा आवे त्यारे ए वाक्यनी अंदर मोटे भागे एबिलिटी के शक्तीनों अर्थ व्यक्त थतो होई तमें अमुग क्रिया करी शको छो, हुँ अमुग क्रिया करी शकू छू, तेवों अमुग क्रिया करी शके छे, तो आ शकू छू के शको छो के शके छे एवु आपणे जे गुदरादी भासा मां बोलिये छी ए, एक प्रकारनी एबिलिटी बतावे छे, अनि अउज यारे मोडाल अक्जेलरी वर्बनो उप्योग करवानों छे। एनो मतलब मित्रो एवो न थी हो के तमें डिक्सनेरी मां शोधवा बेशो के केन शब्दनों गुजराती शू थाई। तो शकू के शकू के शके एवू कई गुजराती तमने डिक्सनेरी मां मडशे नहीं। कारण एक केन नो कोई गुजराती वर्ड न थी पण केन द्वारा जे व्यक्त थाई चे अंग्रेजी भाषा मां एज बाबत गुजराती भाषा मां शकू के शको के शकिये एवा शब्दों द्वारा आपड़े व्यक्त करता हो ये चिये। ओके, लेड़ेस सी सम एक्जाम्पल्स। शक्ति दर्शावता एक्जाम्पल्स केन ना केवा होई शके। मतलब मारामा अंगरेजी बनावानी शक्ती चे, ability चे, आउड़त चे अने एदर्शावा माटे मारे सहाई कारक क्रियापद can वापरवु पड़े I can teach English सहाई कारक क्रियापद केन ने में करता आई नी पाछड मुक्यू नेक्स एक्जाम्पल अमें जडबती दोड़ी शक्किये चिये मतलब अमारा मां जडबती दोड़वानी एबिलीटी चे शक्ती चे वी केन रन फास्ट बहुँ इजी चे मित्रो शान्तिती समझसो शान्तिती सांबडशो समझाई जसे थर्ड एक्साम्पल तमें आ समस्या उकेली शको चो मतलब तमारा मां आ समस्या उकेलवानी ताकात चे आउड़त चे एबिलीटी चे यू केन सॉल्व दिस प्रॉब्लम फोर्थ एक्जाम्पल तेवो आश्पर्धा जिती शके चे मतलब तेवो आश्पर्धा जित्वानी शक्ती धरावे चे एबिलीटी धरावे चे मतलब एना मां एवी शक्ती शे के आँ कम्पीटीशन ने जिती शके चे एक्जाम्पल नबब फाइव सोनल सारू गाई शके चे मित्रो आपड़े काम करिये पेला करता ताहे रिते आपड़े वाक्यो उजे जवाब चे ने हूँ स्क्रीन ऊपर नथे लाओ तो, तमें तमारी रफ नोट बूक मां नौधी शको सोनल सारू गाई शके चे, करता सोनल चे, सोनल केन, सिंग सारू गाई शके चे, वेल नेक्स्ट एक्जाम्पल जो इए, तेओं तम ने हरावी शके चे मतलब तेवो मां शक्ती छे शेनी तमने हरावानी तो दे जवाब होई शके जो जो बराबर नो दिलो, विचारी लो ओके, now see the answer on the screen देवो तमने डिफीट करी शके छे, हरावी शके छे नेक्स एक्जाम्पल, ओके, आचव एक्जाम्पल सुपर्दी तमने अंदा जावी कर यह शे के केनना शक्ती दर्शावता वाक्यों केवा होई हवे केननो भी जो उप्योग परवान गी परमिसन नो अर्थ व्यक्त करवा माटे वाक्यमा ज्यारे परमिसन मागवी होई के परमिसन आपवी होई एवू कही तमारे व्यक्त करवू होई, त्यारे पन तमे केन वाप्री शको छो फोर एक्जामपल, तमे हवे जही शको छो मानिल्यो के क्लासरूम मा तमे बेठा हो, लेक्चर पुरो थाई छे तमारो भणवानों समय पुरो थाई छे त्यारे टीचर तमने एम किये, कि ओके तमे हवे जही शको छो तमें आवे जही शको छो मतलब तमने जवानी परवान गी छे तो अवू ज्यारे केवू होई त्यारे पन केन वापरी शकाई छे You can go now Second example तमें मारो स्मार्टफोन वापरी शको छो मतलब तमारे जरूर छे तातकालिक कहीं कि इमर्जनसी वापर वो पड़े एम छे स्मार्टफोन तो हूँ तमनें कहो के ओके कहीं वान दो नी तमें मारो स्मार्टफोन वापरी शको छो मतलब हूँ तमनें मारो स्मार्टफोन वापरवानी परवान गी परमीसन आप कुछू You can use my smartphone Use it ले वापर हूँ ए तमनें खबर छे Next example जो ये मात्रव वाक्याज राकूचू स्क्रीन पर तेनी मारी डाइरी वाँची शके छे मतलब मारी डाइरी वाँचवानी हुएने छूट आप कुछू परवान गी आप कुछू बले वाँचे लख्यो जवाब विचारियो ओके ले टाइरी शी केन रीड मारी डाइरी ये माची शके छे Next example बाढको आ बगी चामा रमी सके छे मतलब आ बगी चामा रमवानी बाढको ने परवान गी छे छूट छे जवाब विचारियो श्क्रीन पर जुओ The children can play in this garden The children करता छे Can play रमी सके छे Right? Okay Next Okay तमने हवे देखाईचे तमारी श्क्रीन पर तमने इम थाई के जे एक्जाम्पल्स जो या एक केन ना चे बराबर पड़ा जे एक्जाम्पल हकार वाक्य ना चे हवे आपडे नकार वाक्य होई तो केवू होई एनी वाद करिये तमने नेगेटिव सेंटेंसीज केम बनावाई एज यारे समझाव्यू त्यारे एक सर्व सामान्य नियम आपेलो हतो के वाक्यमा आवता सहाई कारक क्रियापत पची नोट मुको या च्यमित्रो आ नियम एज वस्तू एज बाबत अईया पन लागू पड़े छे मतलब केन सहाई कारक क्रियापत छे तो तमारे केन नी पाछड नोट मुकी देवानू छे जो वो बोल्डक्षर इस्तू लखेलो छे नकार वाक्यमा केन नोट अथवा कांट मुकाई छे कांट सी ए एन एपोस्ट्रोफी टी आज ये छे एक केन नोट नो टुकु रूप छे अने मित्रो अईया केन नोट भेगू तमने जे देखाई छे सी ए एन एन ओ टी ए कोई टाइप करवा मा भूल नथी बराबर याद रग जो एने एवी जरीते लखाई छे गणा बदा लोको विद्यार्थी योज नहीं बीजा पन केन अने नोट ने अलग अलग शब्द तरीके लखता होई छे जे खोटू छे केन नी पाचड ज्यारे नोट मुखवा मा आवे त्यारे C-A-N-O-T साथेज लखवानू छे अथवा तो C-A-N-T एवू टुकुरूप लखवानू छे ओके लेट सी सम एक्जाम्पल्स हूं विज्णान बनावी शक्तो नथी मतलब मारा मां अंग्रेजी बनावानी शक्ती के अबिलिटी छे पड़ विज्णान बनावानी नथी ए हूं मानी लोके कबूल करूचू तो एनकार भाक्य बन्यूँ आई सेक्ट एक्जाम्पल्स तम्मे आ दाकलो उकेली शक्ता नथी मतलब तमारा मां आ दाकलो उकेलवानी शक्ती नथी नेगेटिव यू कैन नाट सॉल्व दिस सम बहु इजीली समझाये हुचे नेक्स्ट तेनी आ बेग उचकी शक्ती नथी मतलब आ बेग एटली बदी वजंदार चे के तेनी ए उचक्वा माटे सक्षम नथी शक्ती मान नथी तो शी कैन नाट लिफ्ट दिस बैग नंबर फो तमें मारी फाइल वाँची शको नहीं जो मित्रों पेला त्रण एक्जामपल्स छे ए नेगेटिव तो छे पन शक्ती बतावता वाक्यों शक्ती नथी ए उखेता वाक्यों हवे जे वाक्या आवियो ए परवानगी वाडू नकार वाक्यों तमें मारी फाइल वाँची शको नहीं मतलब तमने मारी फाइल वाँचवानी परवानगी नथी छूट नथी तो यू कैननाट रीड माई फाइल नेक्स्ट तेवो मारी ओफीस मा प्रवेशी शक्ये नहीं मतलब हूँ एने ओफीस मा प्रवेश्वानी परवानगी आपतो नथी एटले परवानगी दर्शावतू नकार वाक्यों दे केननाट जो मित्र अइयां भूल छे केनने नोट भूलती जुदा टाइप थे गया छे ए साथेज गणवानु छे दे केननाट एंटर माई ओफीस कदाच तम नेम तसे के सरे पोते जिस पस्टता करी के घणालोग आउँ करता होई छे ने अईयां सरे जे लख्यू छे एमाज केनने नोट अलग के माव्या मित्रो तमें जानता है छो के कम्प्यूटर के मोबाईल मा त्यारे तमें कोई वस्तो टाइप करता हो छो त्यारे ओटो करेक्ट ए नी द्रस्टी ए मोबाईल नी द्रस्टी ए ए गणी वक्षत थे जतू होई तो केनने नोट बे अलग शब्द तरीके ए मोबाईल आपो आप लईले अने जेते समय ध्यान नौ जाए तो ए अलग रही जाए ए रिते आ वाक्य मा अलग रही गईूँशे हवे वाद आवी प्रस्टनार्थ वाक्यों मा मित्रो तम ए पन जाणो चो के इंटरोगेटिव सेंटेंसीज आपणे जे शिख्या एमा ए वी वाद करी थी के प्रस्टनार्थ वाक्यों मा सहाई कारक क्रिया पद छे ए आगड आवी जाए करतानी पेला तो अहिया पन तमारे एज करवानू चे केन सहाई कारक क्रिया पद ने करतानी पूर्वे मुकी देवानू चे तमने बोल्ड लक्षरे लखेलू अंचायज चे प्रस्टनार्थ वाक्यों मा केन करतानी पूर्वे मुकाई चे फर्स्ट एक्जाम्पल तमे आज छत ने अडी शको छो मतलब हुँ तमने पूछू चू क्या आज ये सिलिंग छे छत छे येने तमे अडी की शको पर्ष करी शको ठेकड़ों मारी ने के कोई पंड रिते तो जो प्रस्टनार्थ वाक्यों नो होई तो यू केन टच एव आवी होई पंड या प्रस्टनार्थ चे के ना गड़ा आवी गियू सचीन फुटबोल रमी शके छे मतलब हूँ पूछू चू के सचीन मा फुटबोल रम्मानी आविलिटी के आवड़त छे मने खबर न थी ये टला माटे हूँ पूछू चू मानी लो तो केन सचीन प्ले फुटबॉल जो वाक्या प्रस्नार्थ नो होई तो सचीन केन होई पड़ वाक्या प्रस्नार्थ चे एडले केन सचीन Next example मतलब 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 परवांगी मागूचू मागूचू परवांगी मतलब प्रस्ना पूचूचू Can I read your notebook केन आगड कारण वाक्या प्रस्नार्थ चे Next विद्यार्थियो पुस्तकाले माँ जही शके मतलब परवांगी मागे चे विद्यार्थियो वती कोईक के विद्यार्थियो पुस्तकाले माँ जही शके जो हाँ पाडता होई तो ए लोगो जाई Can the students go to the library? जो हाँ परवांगी मतलब एमने लाइब्ररी माँ जवानी परवांगी चे वो कही गही याँ भाव पर गटता है चे नंबर फाइव हुँ आ मोंगी कार कई रीते खरीदी शकू हवे जे क्वेश्चन आवियो एमा तमें जो वो कई रीते शब्दा आवियो मतलब डबल्यू एच क्वेश्चन आवियो डबल्यू एच क्वेश्चन के ने के वाई तमें शिखी गया चो प्रस्णार्थ वाक्तिय बे प्रकार ना होई यस नो क्वेस्चन आने डबल्यू एच क्वेस्चन उपर ना चे चार उदाहरण जोया ए यस नो क्वेस्चन ना हता हवे उदाहरण आवियो डबल्यू एच क्वेस्चन वाडू तो आपड़े जानी अची है कि प्रस्णार्थ शब्द सवती पेला मुखव पड़े शूंचे जवाब How can I purchase this costly car Can अगड़तो आवियो I नी पेला पन WH वाडो प्रस्नात शब्द N नी पन पेला आवि गयो Next आ प्रस्ननों जवाब कोण आपी शके आपन WH question चे प्रस्नात शब्द WHO तमारे वापर हो पड़े Who can answer this question अमें अमारा पुस्त को क्या मुकी शकिये मतलब अमने क्या मुकवानी छूट चे बोलो ए प्रमाणे अमें राखी दईये तो क्या, where where can we put our books समझाई चे ने मित्रो जो वाक्य विधान वाक्य होई सादू वाक्य होई तो we can put एवु होई जो yes नो question होई तो can we put एवु होई पन WH question चे एटले can नी पनागड where एटले के प्रस्नात शब्द आवी गयो ओके फ्रेंस तो आज है आपणे वाद करी ए केन नो उप्योग के वी रिते करवो एनी वाद करी राइट प्रस्नात वाक्य केम बनावाई तमें समझी गया नकार वाक्य केम बनावाई एपन तमें समझी गया केन ना बे उप्योगो शक्ति औने परवांगी बतावता आ बे उप्योगो पन तमें समझी गया आशो next lecture मा आपणे आना पचिना मोडाल अक्सिलरी वर्बनी वाद करीशू त्यां सुधी गुडबाई, टेक केर